बहुत से लोग बोल रहे थे कि वो आंटी वांटी के बारे में बात करो दोस्त, क्योंकि भाई वो BadeMiyanChoteMiyan का जो सॉन्ग आया है उसको बड़ा ROAST किया है आंटी ने, वो है फिर वो छपरी कुमार है ना उसने भी, और बॉबी मोटे ने। देखो भाई, आ, पहली बात तो BadeMiyanChoteMiyan का जो सॉन्ग है वो अच्छा था नो डाउट, पर अब इनकी थोड़ी सी जली है क्योंकि भाई क्या है कि ये मूवी का जो हाइप है अक्षय कुमार सर की, अगर मैं सूर्यवंशी की बात करूँ ना, सूर्यवंशी से भी दस गुना ज़्यादा हाइप है इस मूवी का, BadeMiyanChoteMiyan का। तो भाई इनको पाइल्स आना करेक्ट है ना, इनको इनकी ऐसी लगी है कि अभी से ही भौंकने लगे कि भाई नहीं नहीं भाई ये तो रीमेक है यार, किस बात का रीमेक है भाई। और आंटी को भाई मतलब ये शाहरुख और कौन आंटी किसकी दो तीन लोगों की दीवानी है ना अभी, केजीएफ वाले की और क्या नहीं रॉकी भाई की है क्या सच में? हाँ तो आंटी इस टाइप की कि भाई अगर वो लोग पात भी देना तो भी बोलेगी अरे क्या सूंघ है, वो सूंघेगी और बोलेगी अरे क्या सेंट भी इसके सामने फेल है। तो ये आंटी ये औकात है। रही बात मतलब घर पे वो गैस का गुब्बारा जो है उसका, एनीवे मतलब <laughs> आप क्या बोले, सिलेंडर की भी ज़रूरत नहीं पड़ती होगी घर पे। एनीवे अब वो आता है वो छपरी कुमार, क्या वो दस बाय दस रूम वाला, क्या नहीं पाँच बाय पाँच रूम है ना उसका, वहाँ पे भौंकते रहता है। अरे रोज़ उसके पास भाई ये दिखाता है कि भाई मेरे को इतने सब्सक्राइबर उतने सब्सक्राइबर, एक ढंग का टी शर्ट नहीं ले पाया बंदा भाई आज तक। और देखो भाई पैसा कमा सकते हो लेकिन जो थोबड़ा है वो थोड़ी ना बदल सकता है। और उसके लिए तो भाई प्लास्टिक सर्जरी कर लो ना भाई तुम, सिंपल है, तुम्हारा जो फेवरेट हीरो है उसका ही थोबड़ा लगा के आओ, चिपका के ला, लाओ, मतलब मे भी लोग अच्छा बोले, थोड़ा सा प्लास्टिक से सजा हुआ वो चेहरा। और वो है भाई तीसरा जो पहला अक्षय कुमार का फ़ैन हुआ करता था, सब्सक्राइबर्स मिल गए, अब अक्षय कुमार को ROAST मारता है रोज़, वो बॉबी। एक्चुअली वो बॉलीवुड को ROAST मारता है, इसलिए मैं ज़्यादा कुछ उसको इसलिए नहीं बोलता हूँ क्योंकि उसका वही है भाई कि वो हर एक को ही ROAST मारता है, ऐसा नहीं कि वो किसी एक पर्टिकुलर। लेकिन ये जो आंटी है और ये अंकल जो है, क्या वो छपरी कुमार, चूतर कुमार, क्या नाम है उसका जो भी है, सॉरी मैं <laughs> गलत गलत प्रोनाउंसिएशन किया होगा तो नहीं, वो सही किया मैंने, चूतर ही बो, आ, बोला चाहिए उसको। तो वो अंकल भाई ये पागल लोग हैं, ओके, ये मेंटली डिस्टर्ब है और इनको पैसा नहीं मिलता है। भाई अक्षय कुमार सर का क्या है कि वो कभी ऐसे क्रिटिक्स विटिक्स को पैसे वैसे देने वालों में से नहीं है। अपनी फिल्म हिट तो हिट, फ्लॉप तो फ्लॉप, बात ख़त्म। उनको वो फेक रिव्यूज, कॉर्पोरेट बुकिंग वगैरह वो पसंद ही नहीं है वो चीज़। इवन सलमान खान को भी पसंद नहीं है by the way, it's not only Akshay Kumar. वो एक्सेप्ट कर लेते कि भाई हाँ ऐसी ही थी फिल्म तो भाई हाँ वही ख़त्म। वो नहीं कि भाई किसी मूवी को वो ज़्यादा दिखाने के लिए क्रिटिक्स को खरीद लेंगे, ये होगा वो होगा, वो उनकी तरफ से नहीं होता है। और ऑनेस्टली स्पीकिंग ये जो मोटी आंटी और ये चुत्तर कुमार जो है ना, इनकी औकात और हैसियत भी नहीं है रे कि आप लोग बोलते हो ना कि शाहरुख ने इसको पैसे दिए हुए। अरे इनकी औकात है कि शाहरुख खान इनको भाव देगा, इनको पैसा देगा, घंटा देगा वो। बात यह है कि इनको क्या है कि अब इनको ना बस फ़ैन फॉलोइंग कमानी है कि भाई चलो शाहरुख के फैंस मिल जाएंगे मिल जाएंगे, फ्री में काम करते हैं ये लोग। इनका भाई तुम बोलो S R K is a very big superstar, इनकी क्या औकात है उसके सामने, इनको पैसा देगा वो। कुछ लोग बोलते हैं कि इनको पैसा देता है वो, घंटा देगा यार, उसको क्या लेना देना है इन लोगों से। हाँ उसका एक डायलॉग वो बाथरूम संडास वाला उसने मारा था, तो एस आर के ने भी देखा होगा ना उसको कि उसका थ, जो उस आदमी का थोबड़ा है रिव्यू करने वाले का, चुत्तर कुमार का, वो भी सच में संडास जैसा है। तो एस आर के को भी याद आया कि वो संडास वाली शक्ल वाला जो बंदा है उसने एक सही डायलॉग मारा था, उसने भी मार दिया और ये अमर हो गया। इसको लगा अरे भाई एस आर के ने मेरा, अरे रियलिटी तो ये है कि एस आर के तेरे को ही संडास बोला था। बात ये है क्योंकि तेरी शक्ल से याद आ गया एस आर के को, अरे हाँ एक बंदा था भाई। तो, तो भाई देखो ये ऐसे लोगों के बारे में ना मुझे ना इतना वक्त नहीं है कि इन नल्लों पे मैं ये करूँ। बाकी आप लोगों पर इनको बिलीव, देखो इन्होंने फाइटर की भी बहुत बजाई, अब ये भी BadeMiyanChoteMiyan की बजाना चाहते। इनका बैड लक ये है कि BadeMiyanChoteMiyan की हाइप इतनी तगड़ी पहुंच गई है ऑलरेडी कि उसको फ्लॉप नहीं कर पाएंगे, वरना इनका टारगेट रहता है। AJAY DEVGN भी इनका टारगेट रहता है, सिंघम आने दो, देखो भाई कैसे AJAY DEVGN की लेने की कोशिश करेंगे ये लोग। रही, रही बात वो के आर के, उसके बारे में क्या बोलना भाई, वो खुद तो देशद्रोही मूवी बनाता है, उसकी एक्टिंग वाला वो सीन मुझे याद है, मतलब मैंने मू-, मूवी नहीं देखी वो, इतना बड़ा हिम्मत नहीं मुझ में वो देखने की, पर एक आ, आ टाइप का कुछ मरने का एक्टिंग ना वो बहुत मजा, उसको बोलो भाई एक बार वो तू देख ले खुद की मूवी और बाद में भाई तू ही रिव्यू, इतना बेशर मैं फिर भी रिव्यू करता है यार, क्या बोले। तो उसके बारे में मैं उसको काउंट ही नहीं करता, और इन मोटी वोटी को भी नहीं करता काउंट में, ये आप बोल रहे हो इसलिए मैं रिव्यू मार रहा हूँ। और वो कौन था, वो कोई था ना बंदा, वो उसको वो पाशार या वॉट एवर क्या नाम था उसका, क्या मुझे याद नहीं, वो एक सड़ी हुआ शक्ल का है भाई, सड़ा हुआ प्याज है ना, वो भी उससे ज़्यादा हैंडसम दिखता है। तो उसके बारे में मैं क्या बोलूँ। और कौन था, और कोई दो तीन थे क्या, ये इतने हो गए। तो भाई बाद में कोई अगर होगा भी भाई तो सिंपल सी बात है ना, जली हुई है भाई। आपको समझ आना चाहिए कि मूवी की इतनी तगड़ी हाइप हो चुकी है कि ये अभी से ही, मतलब जो मूवी को आने में अभी लगभग दो महीने, ये अभी से उसके वीडियोस बना रहे हो, मतलब स-, बना रहे हैं, मतलब समझ लो कि कितनी जली हुई है, कितनी फटी हुई है अंदर से। यार इन्होंने जिन जिन मूवीज़ की बजाने की कोशिश की ना, इनकी मारी गई है भाई। सलार ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर हो गई, उसके साथ जो इसकी इनके प्यारे हीरो की मूवी आई थी उसका बैंड बज गया था। दूसरी बात कौन सी फिल्म थी, इन, इन्होंने जिसको क्रिटिसाइज़ किया वो टी, वो फिल्में ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर हुई हैं बाय the way, fighter को छोड़ो तो Animal all time blockbuster, Gadar two all time blockbuster, इनकी जो जली है इसके पीछे वो रीज़न है, बाकी कुछ नहीं। इतना आपको इतना कुछ सीरियस लेने की ज़रूरत नहीं। मुझे एक समझ में नहीं आता है कि इतना क्यों सीरियस लेते हो इन लोगों को। बाकी आप लोगों पर है भाई। ओके, शेयर कीजिए वीडियो को। Take care.